Film maker Sajid Khan ने जब से रियलिटी शो Bigg Boss 16 में एंट्री ली है, उन्हें बाहर निकालने की कोशिश जारी है। साजिद खान को खूब ट्रोल किया जा रहा है। बावजूद इसके साजिद अभी भी शो का हिस्सा है। साजिद इस बार नॉमिनेट हैं, लेकिन वोटिंग लाइन भी बंद कर दी गई है। ऐसे में उन्हें निकालने की कोशिश 10 हफ्ते से जारी है और नाकाम रही है। जो अभी भी फिल्म मेकर के खिलाफ बोल रहे हैं, उन्हें अब झटका लग सकता है, क्योंकि सुनने में आया है कि Sajid Khan अभी बिग बॉस हाउस में लंबा टिकने वाले हैं। वो रियलिटी शो से कहीं बाहर नहीं जाने वाले हैं। बिग बॉस फैन क्लब पर Sajid Khan की कॉन्ट्रैक्ट से जुड़ी बड़ी डिटेल सामने आई है, जिसके मुताबिक वे 15 जनवरी 2023 से पहले शो से निकाले नहीं जा सकते। सूत्रों के हवाले से बताया है कि Sajid Khan की शो में टिकने की मिनिमम गारंटी 15 जनवरी 2023 तक है, इसलिए इस तारीख तक वे शो से बाहर नहीं हो सकते। मेकर्स Sajid Khan को एविक्ट नहीं कर सकते। मालूम हो साजिद इस वीक नॉमिनेटेड भी हैं। इस खबर में कितनी सच्चाई है ये तो नहीं मालूम, मगर Sajid Khan के हेटर्स को ये न्यूज जानकर धक्का जरूर लगेगा। वायरल पोस्ट पर भी ट्रोल्स रिएक्ट करते हुए Sajid Khan को शो से बाहर निकालने की मांग कर रहे हैं। कई लोग ये पूछते दिखे कि मिनिमम गारंटी क्या होता है। कईयों का मानना है कि Sajid Khan के शो से निकलने के बाद निमरत कौर अहलूवालिया अकेली हो जाएंगी, फिर उनकी मंडली टूटेगी। ऐसे में क्या पता निमरत अकेले खेलना शुरू कर दे। खैर, ये सब अभी अनुमान ही है, क्योंकि Sajid Khan अभी भी शो में बने हुए हैं। उनका गेम लोगों को पसंद भी आ रहा है। साजिद का फन साइड पसंद किया जाता है, पर कभी-कभी वे अपनी मर्यादा पार कर जाते हैं। जैसे इन दिनों Sajid Khan को अब्दू रोजिक की पीठ पर अमर्यादित भाषा लिखने पर ट्रोल किया जा रहा है। साजिद की ये मस्ती लोगों को हजम नहीं हो रही। यूजर्स ने Sajid Khan के खिलाफ सलमान खान से एक्शन लेने की अपील की है। लोगों का ये भी अनुरोध है कि अब्दू रोजिक को साजिद की संगत से अलग किया जाए। अब देखना होगा वीकेंड का वार में Sajid Khan इस मुद्दे पर बात करते हैं या नहीं। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.